नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। रात में लखीमपुर खीरी पर एक वीडियो बनाया था, आज सुबह फिर बना रहा हूं। उसकी वजह यह है कि इस मामले में कई तरह की गतिविधियां हो रही हैं, खासतौर से राजनीतिक गतिविधियां। अब ये मामला जो है दुर्घटना, अपराध, हिंसा से निकलकर राजनीति का मामला ज़्यादा बन गया है। सारा विपक्ष इस बात को साबित करने में लगा है कि ये किसानों के खिलाफ अत्याचार है। कोई उन चार लोगों की बात नहीं कर रहा है जिनको तथाकथित किसानों ने पीट पीट कर मार डाला। उनकी गलती क्या थी? मान लीजिए, मैं मान लेता हूं कि ड्राइवर ने गाड़ी चढ़ा दी, जो कि अभी वीडियो का एक दूसरा हिस्सा आ गया है। जो पहले वीडियो दिखाया गया था जिसमें सिर्फ ये दिखाया गया था कि ड्राइवर गाड़ी जो है लोगों पर चढ़ाता हुआ चला जा रहा है, उसमें एक दो लोग गिरे हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन उसका पहले का हिस्सा आया है कि तीनों गाड़ियों का काफिला निकल रहा है और उन पर डंडों से, पत्थर से हमला हो रहा है। और उस हमले के बाद पैनिक में, जो मैं दो दिन से लगातार कह रहा हूं कि ड्राइवर गाड़ी लेकर भागा है, उसने जो किया है उस, उस वो अपराध की श्रेणी में आएगा। कोई भी प्रोवोकेशन हो, कुछ भी हो, आप किसी पर गाड़ी चढ़ाते हैं, किसी को मारते हैं, ये, ये इसको किसी आधार पर क्षम्य नहीं माना जा सकता। लेकिन उस परिस्थिति को भी देखना पड़ेगा। ये किसी भी सड़क दुर्घटना की तरह का मामला है कि ड्राइवर पैनिक में अंधाधुंध गाड़ी चला रहा था और उसने कुछ लोगों को कुचल दिया। दो लोगों को कहा जा रहा है, एक है या दो पता नहीं, मतलब जिनकी मौत हुई, तो हो सकता है दो हों। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट से ये साबित हो गया है कि गोली नहीं चली थी, लेकिन इस सब घटनाक्रम पर किसी का कोई ध्यान नहीं है। बात असल में ये हो रही है, समझौता हो गया किसानों के बीच और प्रशासन के बीच में, उसका भी कोई असर नहीं हुआ। अब समझौता कराने वाले राकेश टिकैत निशाने पर आ गए। अब वो पोस्टमार्टम करने वाला डॉक्टर निशाने पर आ गया है, जिसने बताया कि किसी की गोली लगने से मौत नहीं हुई है। जो आठ शव पोस्टमार्टम के लिए आए थे उनमें से किसी को गोली नहीं लगी थी। लेकिन अब गोली वाली थ्योरी कैसे काट दें? पहले से चलाई जा रही, गोली चलाई गई। सवाल यह है कि गोली चलाई गई तो किसी वीडियो में तो कोई दिखना चाहिए रिवॉल्वर लेकर गोली चलाते हुए, जब इतना कुछ दिखाई दे रहा है। खैर, उस बात उसको छोड़ते हैं, अभी राजनीति की बात करते हैं।
कल से लगातार नेताओं का तांता लगा हुआ है, लखीमपुर खीरी सब लोग पहुंचना चाहते हैं। सबका मकसद सिर्फ इतना है, ये जो ट्रेजेडी है, ये, ये जो दुखद घटना हुई है, इसका राजनीतिक लाभ किस तरह से उठाया जाए। वहाँ लोगों को भड़काने, भावनाएं भड़काने के लिए जाने का उद्देश्य सिर्फ इतना है। इसमें सबसे ज़्यादा सक्रिय नज़र आ रही है कांग्रेस पार्टी। और ये याद रखिए, कांग्रेस पार्टी सबसे ज़्यादा सक्रिय इस किसान आंदोलन के पीछे भी है। यही कारण है कि इस मुद्दे पर सबसे ज़्यादा सक्रिय नज़र आ रही है। और इस मुद्दे के जो लखीमपुर में कांड हुआ है, उससे पंजाब से तार जुड़ गए हैं, तो इस कारण भी कांग्रेस पार्टी सक्रिय है। प्रियंका वाड्रा जो है, उसी दिन, जिस दिन घटना हुई उसी दिन निकली रात में और छिपते छिपाते सीतापुर तक पहुंची। वहाँ पुलिस ने उनको हिरासत में ले लिया। उसके बाद से उन्होंने वीडियो बनाया, झाड़ू लगाते हुए वीडियो आपने देखा होगा, उनको कहाँ से खाली कमरा मिला और गोल गोल घूमकर झाड़ू लगा रही थी। खैर उसकी बात छोड़िए, बात यह है कि उन्होंने वहाँ से वीडियो बनाए, वहाँ से इंटरव्यू दिए टेलीफोन से। ये सब करते हुए उन्होंने प्रधानमंत्री से कहा कि आपकी पुलिस ने, आपकी सरकार ने 28 घंटे से मुझे बिना किसी अरेस्ट वारंट के, किसी धारा के, बिना किसी गिरफ्तारी के रोक रखा है। 4 तारीख की गिरफ्तारी की बात अब आई है। प्रशासन ने कहा है कि 4 तारीख को ही उनको गिरफ्तार कर लिया गया था। 2-3 धाराएं उसमें लगाई गई हैं, उसमें 107 है, 116 है और 151 है। ये शांति भंग की आशंका और दूसरी धाराएं होती हैं जिनमें उनको रोका गया है कि लखीमपुर खीरी न जाने पाए, वहाँ धारा 144 लगी हुई है। उनकी गिरफ्तारी के साथ ही छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल लखनऊ पहुंच गए। एयरपोर्ट्स पर उनको रोक दिया गया कि एयरपोर्ट से बाहर जाने की आपको अनुमति नहीं है, तो वो वहीं फर्श पर बैठ गए कि मैं धरने पे बैठूंगा, लेकिन उनको समझाया बुझाया गया, आखिर वो लौट गए। उधर पंजाब में नवजोत सिंह सिद्धू को जोश आ गया, उनको अचानक याद आया कि प्रियंका वाड्रा गिरफ्तार हो गई हैं, तो उन्होंने कहा कि अगर उनको रिहा न किया गया और मंत्रियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करके उनको गिरफ्तार न किया गया तो पंजाब कांग्रेस कूच कर देगी लखीमपुर खीरी के लिए। अब आप देखिए, ये सब तंत्र बनाया जा रहा है दो राज्यों के चुनाव की दृष्टि से, एक पंजाब, दूसरा उत्तर प्रदेश। कांग्रेस की बड़ी कोशिश है कि किसी तरह से उत्तर प्रदेश में उसको पैर टिकाने का, खड़े होने का मौका मिले, लेकिन उत्तर प्रदेश की जो राजनीतिक स्थिति है, परिस्थिति है और कांग्रेस की जो स्थिति है, उसमें कांग्रेस का कुछ होने वाला है ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है। उसका कारण बता रहा हूँ।
इसलिए मुझे लगता है कि प्रियंका वाड्रा का ये झाड़ू लगाने का, गिरफ्तारी देने का, इतनी जद्दोजहद का कोई राजनीतिक लाभ या बल्कि कहें चुनावी लाभ नहीं होने वाला है। आगे कभी इस वजह से हो कि उन्होंने कम से कम वो मायावती की तुलना में नज़र तो आई सड़क पर। मायावती कहाँ है किसी को पता नहीं। उनका एक ट्विटर पर बयान ज़रूर आया है, उसके अलावा उन, उनकी कोई सुगबुगाहट, कोई कोई उनकी खबर जो है इस पूरे मुद्दे पर नहीं मिली। अखिलेश यादव घर से बाहर धरने पर बैठ के फिर उठ गए। उनके हाव भाव से आप देखकर ये नहीं कह सकते कि उन, उनके अंदर आक्रोश है, या कहें ऐसे मौक़ों पर नेता जो है वो एक नकली आक्रोश भी पैदा कर लेते हैं, वो भी नहीं कर पाए वो। तो इस मामले में कहें तो सड़क पर उतरने के मामले में सपा बसपा दोनों पिछड़ गई। लेकिन क्यों पिछड़ गई, क्यों इससे चिंतित नहीं है सपा और बसपा कि कांग्रेस पार्टी सब जगह इस मुद्दे पर दिखाई दे रही है, मीडिया में भी चर्चा है, प्रियंका वाड्रा की चर्चा है, भूपेश बघेल की है, नवजोत सिंह सिद्धू, चरण सिंह चन्नी, इन सब की चर्चा हो रही है, राहुल गांधी ट्वीट कर रहे हैं। लेकिन सपा और बसपा जो उत्तर प्रदेश के दो बड़े प्रतिपक्षी दल हैं, विपक्षी दल हैं, उनमें इसका कोई असर नहीं हो रहा है। देखिए, उत्तर प्रदेश की राजनीतिक स्थिति, बल्कि कहें सामाजिक समीकरण जो हैं, उसमें भाजपा विरोधी कोई भी पार्टी उसको सत्ता में आने या सत्ता की लड़ाई में बने रहने के लिए सबसे ज़रूरी है कि उसके पास एक कोर वोट हो। कोर वोट होगा तो उसके साथ मुसलमान आएगा। बिना मुस्लिम वोट के गैर भाजपा पार्टी कोई भी हो, चाहे सपा हो चाहे बसपा हो, वो सत्ता में आने या सत्ता की दौड़ में भी नज़र आने में उसके लिए कोई संभावना नहीं बनेगी। और ये संभावना दोनों पार्टियों में है। बसपा के पास अपना एक कोर वोट है जाटव वोटों का और थोड़ा बहुत और दलित वोटों का, और समाजवादी पार्टी के पास यादव वोटों का है। कांग्रेस का बर्तन पूरी तरह से खाली है, उसके पास कोई कोर वोट बचा नहीं है। प्रदेश भर में अलग-अलग ज़िलों में जो कुछ नेता इंडिविजुअल अपनी साख अपनी पहचान के कारण चुनाव लड़ते हैं, कुछ वोट पाते हैं, वही कांग्रेस का वोट है। उसके अलावा कांग्रेस का अपना कोई कोर वोट नहीं रह गया, कोई संगठन नहीं रह गया है। तो इसलिए मान लीजिए कि लोग चाहें भी कांग्रेस को वोट देना, तो कांग्रेस उसका फ़ायदा उठाने की स्थिति में नहीं है। और जब तक कांग्रेस के पास कोई कोर वोट नहीं आता तब तक मुस्लिम वोट नहीं आएगा, मुस्लिम वोट नहीं आएगा तब तक वो लड़ाई में नहीं आएगी। तो ये जो समीकरण है, ये जो सामाजिक समीकरण बना है, और गैर जाटव दलित गैर यादव पिछड़ा और सवर्ण, ये तीन का जो समीकरण भारतीय जनता पार्टी ने बनाया है, जो तीन चुनावों से उसके साथ मजबूती से खड़ा है, उसमें कोई दरार आ रही हो, उसमें कोई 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 खिसक रहा हो, कोई वर्ग, ऐसा नज़र नहीं आता। इसकी कोशिश की सपा ने भी, बसपा ने भी। लखीमपुर के मुद्दे ने इन तीनों पार्टियों को फंसा दिया है। मामला कुल मिलाकर अजय मिश्रा और उनके बेटे के खिलाफ है। जो मारे गए हैं उनमें नाम के आधार पर कह रहा हूं, मैंने किसी की जाति पता करने की कोशिश नहीं की है, सरनेम के आधार पर कह रहा हूं, दो लोग, उनका जो ड्राइवर था हरिओम और शुभम मिश्रा, ये दो लोग जो है ब्राह्मण थे। तो एक गैंगस्टर के मारे जाने पर प्रदेश का ब्राह्मण बीजेपी से नाराज़ हो जाएगा, लेकिन दो निर्दोष ब्राह्मणों के मारे जाने से उत्तर प्रदेश का ब्राह्मण नाराज़ नहीं होगा। सपा और बसपा, कांग्रेस, तीनों इस समय किसके साथ खड़े हैं? उन लोगों के साथ खड़े हैं जिन्होंने चार निर्दोष लोगों की हत्या की और पीट पीट कर हत्या की। आप गाड़ी के ड्राइवर पर आरोप लगा सकते हैं कि उसने बेतहाशा गाड़ी भगाई, उसका वो, उसकी वो गलती थी, उसका अपराध था, उसको सज़ा मिलनी चाहिए थी। अच्छा होता अगर उसको पकड़ के पुलिस के हवाले किया होता तो जो, जो आंदोलनकारी हैं उनका पक्ष ज़्यादा मजबूत होता। उन्होंने तय किया कि वही अदालत है, वही फैसला करेंगे, और उन्होंने इंस्टेंट जस्टिस जिसको कहते हैं वो किया, तुरंत फैसला सुना दिया कि इनको सजाए मौत दी जाए। चिल्ला रहे हैं, बोल रहे हैं लोग, मारो मारो, जान से मार दो, और मार दिया जान से। तो जो लोग ड्राइवर ने जो किया, गलत काम किया, उस पर इतना हल्ला मचा रहे हैं, वो इन चार लोगों की मौत पर इस तरह से मारे जाने पर चुप क्यों है? इसलिए कि उनके एजेंडे को ये सूट नहीं करता। तो उनका जो विमर्श जो खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं उसके रास्ते में ये रोड़ा है। तो बात अलग-अलग तरह से अलग-अलग चीज़ें उठाई जा रही हैं। वीडियो का एक छोटा सा हिस्सा संपादित करके दिखाया जा रहा है। बात यह है कि अब जांच पुलिस और न्यायिक आयोग के जिम्मे चला गया है। पुलिस जांच करेगी कि उस समय, जिस समय ये गाड़ी चढ़ाई गई कुछ लोगों पर, उस समय उसको चला कौन रहा था, ड्राइवर कौन था, उस गाड़ी में और कौन-कौन लोग थे, उसने ये जानबूझकर किया या पैनिक में उसने किया, किया तो उसी ने जिस जो भी गाड़ी चला रहा था उस समय। क्या अजय मिश्रा का बेटा उस गाड़ी में मौजूद था या गाड़ी चला रहा था? ये सब जांच का विषय है।
और अजय मिश्रा लगातार इस बात को कह रहे हैं कि भाई हमारा कार्यक्रम चल रहा था, पूरा कार्यक्रम हुआ, मैं और मेरा बेटा दोनों यहीं पर मौजूद थे, यहाँ सीसीटीवी कैमरा है, दूसरे मीडिया के लोग थे, सारी फुटेज है, आजकल इलेक्ट्रॉनिक सर्वेलेंस का ज़माना है, उसमें आपको हमारे फ़ोन की लोकेशन से मालूम हो जाएगा कि कौन कहाँ था। तो इन सब चीज़ों के को देखते हुए अगर थोड़ा सा धैर्य दिखाया जाए, और ये भी देखिए ऐसा नहीं है कि अजय मिश्रा के बेटे को बचाने की कोशिश हो रही है, उनके इस बयान के बावजूद उनके बेटे पर 302 सहित तमाम धाराओं में मुकदमा दर्ज हो चुका है। तो उसको बचाने की कोशिश हो रही होती तो कम से कम 302 की धारा तो नहीं लगती। लेकिन इन सब तथ्यों को सुने कौन? सुनने के लिए जो है वो आपको सच्चाई की तह तक जाने की इच्छा होनी चाहिए। सच कुछ भी हो सकता है, बिना जांच के पूरा सच तो नहीं सामने आने वाला, टुकड़ों टुकड़ों में ज़रूर आ रहा है, वीडियो के ज़रिए आ रहा है। आजकल वीडियो ने जो है, ये Mobile फ़ोन ने एक क्रांति की है कि ऐसी घटनाओं के बारे में जानकारी पहले से और ज़्यादा मिल जाती है। जो जांच एजेंसी हैं उनको भी मदद मिल जाती है। वो दिखाई दे रहा है, जिन जो पीट पीट कर मार रहे हैं उनके चेहरे दिखाई दे रहे हैं, वो चेहरे पहचाने जाने चाहिए। उनकी गिरफ्तारी की मांग नहीं हो रही है। जो कह रहा है कि मैं घटनास्थल पर मौजूद नहीं था, उसकी गिरफ्तारी की मांग हो रही है। आप फर्क देखिए, एक स्थिति यह है कि कोई अभी तक ये साबित नहीं कर पाया है कि उस गाड़ी में अजय मिश्रा का बेटा था या नहीं था, वो गाड़ी चला रहा था आशीष मिश्रा या नहीं चला रहा था, लेकिन उसकी गिरफ्तारी की बात हो रही है। लेकिन जो लोग कैमरे पर मारते हुए, पीटते हुए, जान लेते हुए दिखाई दे रहे हैं, उनकी गिरफ्तारी की बात उन लोगों ने एक बार भी नहीं उठाई कि इनको गिरफ्तार किया जाना चाहिए। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि किस तरह का विमर्श खड़ा करने की कोशिश हो रही है। और इस विमर्श में मुझे लगता नहीं कि जिस तरह की लोगों की प्रतिक्रिया है, जो कुछ दिखाई दे रहा है आंख के सामने, उसके बाद वो इस विमर्श को खड़ा करने में कामयाब होंगे, लेकिन कोशिश तो जारी है। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।